गर मैं इस पर जूम करूँ पूरा रिप्रोडक्ति और गें पे ये वाले पे तो इसमें आपको यह देख रहा है यह पूरा बोन जो है यह का लाता प्लिक गर्डर यह वाला बोन के अंदर होता है यह सब बात हम लोगों ने कर लिया है हम लोग को इसी पैल्विक गर्डल के अंदर घुचना है कि कहां पर इसी का ओवरी में अब अगर मैं इसका एसकेलेटन वाला पार्ट यह जो फिमेल का एसकेलेटन है पुड़ा मैं हटा दू तो अब जो है रेप्रोड सिस्टम वाला पार्ट बहार निकल गया और इसी पर अगर मैं जूम करूं जराशा तो अब आप इसको अगर अच्छे से देखो गे तो डेर सारा पाट इसमें दीख रहे हैं दोनों साइड ओबरी आपको देख रहे हैं दोनों साइड जोंडों लोग बात कर रहें किसका ओ पूरा रिप्रोड़क्तिव और गेन आप बोल सकते हो जिसमें मेरी इसमें नहीं दिखा रहा है मेरी फ्रेसिक रिजन में मौझूद होगा तो हम लोग को बात करना जैनेशिस पर उजैनेसिस कहा होगा यही ओभरी के अंदर यह दोनों जो वरी है इसमें होना है और अब का प इसके बारे में पढ़ेंगे इस ही के अंदर हम लोग क्या पढ़ेंगे ऑजैनेसिस यहां पर देखना है दो यह और अब देखोगे तो यहां दिखा रहा है है यह उजनेशिस है तो यही करना है इसी उजनेसिस पर में आप और श्र्ष्ट बहां डिया है अब कुं टुम के और बरी में यहां पर जो है मैं अलग से समझता हूं आपको कि जिसको साइट बें लेते है और फ्लेपियनटूब में हटा दे रहा हूं ठीक है है कि आपको नजर आ रहा है तो यह वाला जो भी वाला प्रोसल ये यो ब्रीवाला पर्शन है तो अबरी वहाला जो पॉर्शन है किसी ऑवरी पर हम लोग बात करेंगे लोग यह झो भी यह पूरा जो यहां पाट है यह क्या है कि इसी को लोग क्या बोल रहा है कि इसी ओभरी में जब आप इस ओभरी का अंदर में देखोगे तो मैं यहां फिर से एक ओभरी को ड्रॉ कर रहा हूं लिखो है कि इस तरीके से द्धेगा तो बीजो झो ड्रॉ किए इसके चारो साइड बाहर वाला जो पूर्चन आetes कि यह जो पूर्चन आपको दिख रहा है album और का गश्षिर जर्मिनल सेल वाला दिखेगा ने जो लेयर है आउटर वाला मलोग बोलेंगे यह जर्मिनल सेल लेयर भी बोल सकते हैं यह जर्म लेयर मुझूद है इस जर्म लेयर के अगर अंदर लोग गुशे जर्म लेयर के अगर अंदर गुश जाए तो जैसे अंदर गुशेंगे तो यह पूरा जो पाट बच गया यह का लाता एस्ट्रोमा यह कुण सा पाट है एस्ट्रोमा वाला पाट और इसी एस्ट्रोमा में फिर इसको डिवाइड किया गया है दो पाट में एस्ट्रोमा को और एस्ट्रोमा को जो दो पाट में बाटा है अगर मैं यहां एक लाइन फिल दू तो यह वाला जो पाट है को टेक्स का लाता है क्या क यह कौन सा पाट है इस तरह से इसको बाटा गया है मतलब यह जो एस्ट्रोमा है इस एस्ट्रोमा को दो भाग बाट दिया गया को अब हम लोग आज की क्लास में जो भी बात करेंगे उस सारा बार कहां का है इस कोटिकल रीजन का मतलब जो ही बात करेंगे इसी कोटिकल रीजन का आम लोग बात करने zura कोट क्स वाला जो है इसी रीजन से रिलेटेटन में हम यहां पर बात और यही प्रिमोडियल जर्म सेल का हम लोग डबला पैंट कि प्रिमोडियल जर्म सेल जो होता है ना चौर्ट यह डिपलो आईड होता है इसका अगर जनेटिक में कब देखोगे सेक्स प्रमोजों तो यहीं प्रीमोडियल जर्मसेल कैसे डवलप्ट करेगा एस्टेप अब लोग अभी यहां पर देखने जा रहा है तो हम लोग कहां का बात कर रहे हैं और और बारे में यहीं जो काम करेगा जो गयमिट बनाने का काम करें और जो सेक्स पर्मोन का अ अ जो अब बात कर रहे हैं तो फीमेल गेमिट की बात कर रहे हैं और सिधा बोले की जो अब है से अर बात कर रहा है को हुआ है और सेक्स हार्मोन में आपको अच्छे पता है और कहां से प्रोजेस्टों की अमलुक बात कर रहे हैं तो दो के बारे में बात करेंगे तो यही ओवरी तो उसी ओवरी का अगर सेक्षन काट के देखा जाए तो बाहर से त्वीन जर्मिनल ईपी तीलियम यहलो वाला जो पाट है यह काए तीन यह जर्मिनल एपेथिलियम मौझूद फिर उसके अंदर एस्ट्रों माख को दो भाग में बाट रहा है जो बाहर वाला पाठ है बाहर वाला पूर्चन है यह वाला पूर्चन साइड से का कलाया पॉर्टिकल रिजन कलाया को टेक्स और अंदर वाला जो है वह कलाता है मैडू तो लिखे नहीं तो क्लिक कीजिए तब आगे बढ़ेंगे लिखना है या क्लिक कर लिजा अगर मोबाइल तो घर पर बैठके लिख लिए कि अगर जाओ चलिए तो हम लोग बात किसका करने जा रहे हैं इसके अंदर और हमारा आज का हेडिंग क्या हो जागा गेमिटो जनेसिस इसको मैं अटा रहा हूँ हूँ कुद करको हम लोग जो भी बात करने जा रहे हैं किसका घ्यमीटो कि जेनेसिस से रिलेटेड हम लोग बात करने जा रहे हैं वलोग का खात हेडिंग क्या बच्चो og mate जेनेसिस कि बोले तो गेमिट का प्रोडक्शन और कौन सा गेमिटोजनेसिस की बात करे जा रहे हैं कि गेमिटोजनेसिस में हम लोग किसकी बात करे जा रहे हैं फीमेल का मेल में भी गेमिटोजनेसिस होता है फीमेल में भी गेमिटोजनेसिस होता है निव लोगए क्लास में देख चुवश्थ।त अब लोग को देखना था मेल गेमीटोजनेसिस और सारा बात कहां है कोभरी के अंदर पोभ supportive के अंदर अ कह हुआ कि पैश्टाम में का जो बता है सबसे पहले होता प्रिमोडियल जर्म शेल haha कि सबसे पहला जो सेल आता है इसके अंदर कि या मदर सेल भी आप बोल सकते हो क्या लिखेंगे कि इस साइड प्रिमोडियल कि जर्म कि सेल की बाद कि प्रिमोडियल जर्म से यह जो प्रिमोडियल जर्म सेल है नहीं दिख रहा है कि कि प्रिमोडियल जर्म से प्रिमोडियल जो जर्म सेल होता है इसका अगर जनेटिक मेकप लिखा जाए तो यह होता है डिपलॉइड और डिपलॉइड लिखे तो फोटी एक्स प्रमोजम हो गई प्रिमोडियल जर्म सेल में होता है माइटोसिस इसी में क्या होना है सुरू में होता है माइटोसिस और जैसे माइटोसिस होगा तो जो बन के आएगा उस को बोलता है ऄणाम देता है तूँगोनिया इसी को बोल जाए जए उस फिए左 सचो मैटोसिस हो कहा है उगोनिया भी बन गया है लेगन कब बना है उगोनिया बनता है जब खाल यूमनी फीमेल चाइड मा के यूटरस के अंदर जाट में महने की होती है जैसे 6 मेहना कम्प्लीट होगा और 7 मेहने में आएगी द्याट मिन्स विक की अगर बात करें तो 25th वीग 25 वीग चौबीस वीग तक 6 महना साथ महाम हैना मतलब क्या 25 वीक अफ इंट्रा यूट्राइन लाइब मतलब और गोनियाख कब बनेगा इसकी अगर बात करहें तो क्या लिखेंगे है 25 वीक कि अब इंट्रा यूट्राइन लाइब ऑई उएए युञ जरेटिक में कब क्या होना चाहिए इसका यह से मोगा क्यों होगा माइटोशीस हुआ है क्रोमोजूम का नंबर से तो इसका जनेटिक मेकप अगर कभी पूच दे तो 2N बराबर 46 या तो लिखेंगे 44 प्लस XX या तो लिखेंगे 2A प्लस X सब्सक्राइब इसका ओगोनियां में बाधोर सब्सक्राइब में कुछ डवलप्मेंट होगा जिसका सइस्ट थोरा बड़ा हो जाएगा तो उसी साइट्स क्या बोला जाएगा प्रैमरी ओसाइट्स और जो प्रैमरी ओसाइट्स की जो बाग करें तो जनेटिक मेकप क्या हो जाएगा बच्चो तु एन बराबर 46 44 प्लस एकस या टुए अब इसी प्रैमरी ओसाइट्स में स्टार्ट हो जाएगा क्या स्टार्ट हो जाएगा मियोसिस प्रैमरी ओसाइट्स में क्या स्टार्ट होना है मियोसिस स्टार्ट करेंगे इस्टार्ट हो गया यहां पर मियोसिस लेगिन मैं क्या बोला हूं स्टार्ट होगा मियोसिस स्टार ений कि अलग यहां से मियों सी सी स्टार प्रोप्र स्टेज में यह की से स्टेज मेंने इस सुगा एरस्टेट इन के रूफेज कि सफ एक असि इस टीच कि एक आफई हो गया बच्चो शो जाए twenty i7 श टोगर को प्रूपेट फक्रिमत में ऐस टोगा मैं। नहीं कब ऑस टोगा ड्रॉफेट एस इसमें थोरा सा और जोड देते हैं अइंधी साथ हो जाएगा एरेश्टे दिन प्रोफेट स्सट्टे उस्थ कब है आट बर्ट जन्म कि सिस्व दो हुआ निकान वॉत जब हुआ कि से श्टेज में आगया यह प्रोफेट से में यह बिलाईग Tet कब तक है अब टू प्यू वर्टी कब तक रिस तहेगा क्या बोलेंगे अब टू जब तक है उमेन फीमेल का ना आज ए प्यू बर्टी ना आज ए जब तक हुमेन फीमेल का तब तक यह क्या होगा अब कुस्टन है सर क्या प्रोफेज पर्स्ट आपको मियोसिस आना चाहिए था मैंने पिछले क्लास में बोला था जाप माइटोसिस मियोसिस पर क्या हिएगा पता है सब को मियोसिस का सब सब अब है पता है यहां तो बोड़ी छोटा है अब पताना पड़ेगा अचली अब बताओं तो बताओं का इस वोटा चोटा लिखते हैं यहीं पर चोटा चोटा लिखते हैं अ कि चला जगो मियोसिस को बाटा गया है दो भाग में एक मियोसिस कि परस्ट और एक माटा गया मियोसिस कि सब्सक्राइब तुमियोसिस फर्स्ट को लेक आगे बाएं मियोसिससे कंड बार्थ में कर लेंगगो फूटिक है मियोसिस फर्स्ट को जो बाटा गया है है का मैं था एक केरियो का एनिश Tapio क एनिश रश्ट और धैन सैटो काईश सब्सक्राइब केर्यो कैवियो कैनेसिस कहीं का भी हो यह करोफेज फास्ट पीमेटी होता है मेटाफेज़ फास्ट अटीलो फेज प्रोफेज फर्स्ट की जो बात करेंगे इसको फिर बाता जाता है साथ पढ़े हो यह आप लोग लेप्टोटीन जाइगोटीन फैकेटीन डिपलोटीन डाइकैनेसिस यह सिर्फ फर्स्ट का एस्टेप लिखे जगा नहीं है तो मैं क्या बोला हूं जो प्रैमरी उस साइट से उसमें स्टार्ट हुआ मियोसिस मियोसिस स्टार्ट हुआ है और स्टार्ट होती के साथ एरेस्ट हो गया है किसे स्टेज में प्रोफेट्स फर्स्टेज में होता है उस समय अगर उसके उस टू की बात करें तो किसे प्रोफेट्स स्क्राइब कब तक फरस्ट में रहएगा आप तू प्योवर्टी तो आप्र ही कौ आएगा तो एक जारा 12 साल में तो क्या एलेवन से 12 साल के आजपास एप्रोक्स इसलिए बोल रहे हैं कि किसी-किसी फीमेल का प्यूवर्टी में में याज़ा तो किसी का 10 में किसी का 11 में किसी का 13 14 15 तो कोई फिक्स नहीं है फीमेल टू फीमेल यह भैरी कर जाता है इसलिए जो आपका एंसे आटी बात किया एक यारा-बारा साल के आसपास तो मैंने इसलिए यहां एक प्रॉक्स का सिंबल डाल दिया और बता दिया कि यह 11 12 साल के आसपास तुबर्टी एस्टेज मतलव जब हुमेन फिमेल चाईल जनम लेने के 11 से 12 साल तक हुमेन फिमेल चाईल इप इससे तरह ऊसका उसाइड्ट रोखेट फस्ट ले एएट अभ सिपर्श्र चेज्ट आ घाएगा नहीं तो प्रबटी जैसे आएगा तो में तूरेशन हो मैं स्टार्ट होगा किसका अभियर फॉलिकल का अब अगला स्टेप में चुंच संब में की तुरेशन ऑफ एलता हुए आज नए न पाली इनट एंट से capable भूरेंगे ग्रैफियन फॉलिकल्स तो ऑग्रेफियन फॉलिकल्स की जुम लोग बात कर रहे हैं तो ग्रेफियन फॉलिकुलर का मैचूरेशन कभी स्टार्ट होगा कभ आप्टर प्यूवर्टी अब कुस्टन यह सर ग्रेफियन फॉलिकल क्या है तो इसी पर पूरा क्लास अभी बात होगा यह उसाइट का ही जो मैचूरेशन होता है स्टेब बाइस्टेप तो इसी को बोलता है ग्रेफियन फॉलिकल पुरा डीटेल में पता चलेगा कुछ दिर्वाद को ततकाल यादर के मैचुरेशन ग्रेफियन फॉलिकल का Siardan अनृप्तर । के मैचूरेशन स्टार्ट हो जाएगए और जैसे ढूरेसन का मेचूरेशन स्टार्ट हो काम जुसीट कामलीटवी स्ट कम्प्लीट कर दो हुआ है है a meiosis past हुआ है meiosis first complete हो गया है और जैसे miosis first complete होगा बच्चो तो इसका मतलब क्या जो फर्स एस्टेज में एरेस स्था तो मैंचूरेशन जो ग्रेप्रन nutricle का स्टार्ट हुआ यहीं पर ना आएगा फर्फ से कोन सास्टेज तर इसी जगह पर आएगा after Puberty Metaphage first में आया होगा, Enaphage first में आया होगा, Tilo phase first में आया होगा, Cytokinesis first हुआ होगा. और जैसे Cytokinesis हुआ होगा, दोगोस सेल बना होगा, सेल डिवीजन हो गया, तो मियोसिस first जैसे complete होगा, तो दोगोस सेल यहां बन के आएगा, दोसेल मुख इब यो शिस եर्स्ट कम्प्लिट हुआ है तो बन जाएंगा सेकंट्री कि बोलेंगे सेकंड्री वु साइटडस इसका और एक बन जाएगا पोलर भड़ी क्या होगा chauffंण अगर ने ही तो सफफ हैं िश्ट्राइख शॉलर भरडि अ पॉलर भी मुविध पहला बना आप इसको ईससे ख्रह्इं हो फस्ट में इस्को ऐसे ख़र सकते फोलर बड़ी पालाप впो लरो बड़ी बनी आत्र को दो सब्सक्राइब करते हैं अगर इसका जनेटिक में कप लिखे तो देखो मियोसिस कंप्लीट हुआ और आपको पता मियोसिस कंप्लीट हुआ लिखे दो सब्सक्राइब का नंबर मुद्स सकता है लिखनी मेंना आप से पूछा जासकता है जो फॉस्ट पोलर बड़ी है इसका जनेटिक में क्या है तो सेमी होगा मतलब यहां वराबर 23 या 22 प्लस X या 22 22 नहीं ए प्लस ए अ प्लस एक्स की बात करें यह जनेटिक में कप हो गया तो क्वेस्ट यह है कि फॉस्ट पॉलर बड़ी कब बना फॉष्ट फॉट्र बड़ी कब बना पक्षो न को हम लोग यह पर बात करेंगे क्iously करेंगे तो फॉश्ट पॉट्र बड़ी नियुक भॉलें ध्यूला है जट वैक्ड्चस को हम लोग बात करेंगे तो यहां देखो इसमें पोलर बड़ी क्या तो मैं यह साइड में बता रहा हूं होता क्या है मालों यह एक सेल है और इस सेल में जब भी मियोसिस होगा तो पहले तो केरियो कैनेसिस हो गया तो निकले डिवीजन बराबर हो गया होना इस वह होता है इस गेसमें साइड Schnee Kill बने गास बड़ास बन ज जाएगा जिसमें निकलियस जिसमें यही result एज यह पर यह तुर्य खोटा बाले को पॉलर बडी बोल दिया जाता है और यह एक बन गया जो जिसको हम लोग क्या नाम दिए सपेंड्री गूसाइट समझ मा है तो पोलर बड़ी का भी साइटो प्लाजम इसके पास आ गिया इसमें साइटोप्लाजम कम हैं तो धीरे-धीरे बोल सकते की पर जाता है इसका काम कतम हो जाता है लेगिन यह नहीं अब कहेगा सर आगे जाके पर होना है तो देवल्लफमेंट होने के लिए जितना प्रोटीन जो भी चाहिए सब रखेगा ना तो यह ज градसे जादा रख लिया हुआ अगे को क्या किया कम रखा और यह पुलर बॉल दिए bono- party के लिए technology super तो फार्स्ट पॉलर बड़ी कब बना पास्ट पॉलर बड़ी आप्टर प्यूबर्टी एस्टेज बनता है फास्ट पॉलर बड़ी की जो लोग बात करते हैं आपक ट्वर्टी गा तो आप एक काम करो बच्छों अभी जगा और चाहिए मुझे इसको पहले लिक लिए याने कि बुलिए कि आपका जो क्वेश्चन है या तो लास्ट में यादी लगेगा कर देंगे कि क्यांकि यहां से हटके तो यहां का रहता तब तो भी क्लास में कर दें आपका कुस्ट्चन तिलाल यहां से हटके तो आंसर मिलेगा है लेकिन लास्ट कि क्लियर है यहां तक जगार आता तो इसी को कंटीनू करते फिलाल जगा नहीं है तो हमको साप करना पड़ जाएगा तो अब करू आगे तो चलिए यहां तक पहले एक बार फिर से देख लेते हैं क्या बोला प्रिमोडियल जर्म से ले कहां का बात कर रहे थे सारा बात अबरी के अंदर अबरी में भी कोटिकल रिजन के अंदर टेक्स के अंदर लिजन में जो हम लोग भात किये तो बताया फ्रीमोडियल जर्म सेल में होना है माइक्व थो होगा तो जब भी माइक्व माइट्रोसिस होता है कभी है माइट्रोसिस नहीं होता याद रखेगे तो इसी को तीसरे सब्दों में बोले तो महंना में घुमान फिरा के वही बात आत्र हो जाए और ऊसका भी जनेटिक घूप क्या होका सेश्च जो ल τον बगातिम पिरृट्स के सब्सक्राइब बड़ारी साइट्स जो बना इस प्र Ots जनेटिक में कबसे भी होता है उसी में मिल्स न्य विंस फस्ट होता है हुख में एसола शूग से पर्स केंच मोज तो आरे इस जले यहां सौग होता है आए हिस सब्सक्री पॉर्स सब्सक्रीज जल्दी बोलो तो इस तरीके से होता है कि फिर क्या हो गया यही आगे बढ़ेगा तो एरेस्ट भगया प्रोफेज फर्स्ट में जब फिवर्टी तक तो यहीं रहेगा लगिन जैसे प्रफिमेल आएगी तो इसका हो जाता है में चुरेशन किसका फॉलिकल का जो आज देखेंगे हम लोग क्या बात करें फोलिकुलर के मेचुरेशन तो थोरी दर बाद इसको पेंडिरी उसाइड्स जिसका जनेटिक मेकप है ब्लॉइड हो चुका है क्योंकि फर्स्कंप्लीट हो गया है और दूसरा क्या बन गया डॉलर बडी अब जनेटिक मेंकप सेम होता है तो पहला पोलर बडी कब बना आफटर प्युवर्टी कहां बना कहां बना ओबुरी के अं के अंदर बनना नहीं के लिए रहे चलिए अब मैं इसको साप कर रहा हूं कर रहा हूं कि अब तो हम लोग से उठाते हैं तो मैं किसकी बात कर रहा हूं से केंडरी कि अधिन और सकेंडरी उसाइट्स जो बना तो प्यूबर्टी के बाद की बात कर रहे हैं जरेटिक में कप क्या था तो यह नहीं एंड एंड इस इक्वल टू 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 प्लस एक्स या ए प्लस तू को ईंड एजरेटिग में अपिसका की इतने झाओं ... अब इसमें क्या इस टार्ट होना है अब इसमें नहीं होता है मियो सीथ सकेंड इसमें हुए है जोग होना होता है मियो सीथ is start का स्टाइब हुआ मेली दिए हैस सकेन्ट तो मिलिए यह नहीं लिख थे चलिए मेलीट सब्सक्राइब टेप मेल लोग आंगे ना तो इसमें भी होगा केरियो कैनेसिस धूर्ट में लिख देक के के सब्सक्राइब बत्म सबस्सक्राइब 1 एनाफेज सकेंड और तिलोफेज सकेंड की बात होती है मतलब सकेंडरी उसाइट में मियोसिस सकेंड स्टार्ट हो गया मियोसिस सकेंड स्टार्ट हुआ और जैसे मियोसिस सकेंड स्टार्ट होता है फिर से एरेस्ट हो जाता किसे स्टेज में मेटाफेज सकेंड स्टेज में है तो एइयरेस्टेड इन तो है इन मेटाफेज कि मेटाफुट है मेरिम्लि और मेंट एस्टेजे कि एस्ट स्टार्ट हुआ और मियोसित सकेंड जैसे स्टार्ट हुआ मेटाफेस सकेंड में एरेस्ट हो गया है अब क्या होगा यही मेटाफेस सकेंड में होता है अब यूलेशन हम लोग जो अब यूलेशन की बात करते बच्चों अब यूलेशन का किसमें होता है अब यूलेशन अब्यूलेशन किसमें होगा इस सेटेज में तो मेटाफेज सकेडेज में जिस समय ऑभूलेशन होना है उस साइट्स किसे सेटेज में रहेगा इसमें रहेगा मेटाफेज हare है कि अगर यह messed up in second में अउव लेशन हुआ है है मेटाफेज सकेंड उसका मतलब औभू लेसन के टाइम में क्या नहीं हूआ है मेटाफेज सकेंड टेक हेडं में यह मतलब रहना यह सकेर नहीं हुआ है इसका मतलब ओंटि नहीं हुआ है है इसका मतलब है साइकोगानेसी सेकेंड नहीं हुआ है विद्ध अब देखो अबूलेशन हो गया और अबूलेशन जैसे होगा तो ओभा चुका है कहां लेपियंट्यूब में तो यह तो प्लेपियंट्यूब भी नहीं बना हुआ है हटाऊंगा तो जाएगा तो मैं बना देता हूं देखो यहां छोटा सा बनाते हैं कि इस तरह से फ्लेपियन टूब को ड्रॉप करते हैं और यह यूट्रस कि यह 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 सर्भिक्स यह बहजाना वाला पाट हो गया यहीं पर क्या था ओवरी और यहीं ओवरी क्या से कर दिया है और यह ओवा जो बाहर निकाला यहीं ओवा बाहर आया है तो यहीं ओवा की से स्टेज में हैं मेटाफेज सेकेंड ओवा का ओवरी से बाहर निकलाना क्या कर आता मेटाफेज सेकेंड यह वाला पाट क्या है ओवरी यह यह जो पाट है यह क्या है इदर इधर नहीं तो मेटाफेस से केंड में ओभा बहार आ चुका है मेटाफेस से केंड में जो अब्यूलेशन हुआ है तो यह कौन पकड़ा है तो फिंब्री फिंगर लाइक प्रोजेक्शन जो यहां भी दिख रहा है यह यह क्या है फिंब्री पढ़ाया वहाँ है पक्रिंब्री 10 वाला और यहीं श्रॉर्ग करेगा कि हुछbon में किस में सईटा जाएगा तो स्वल्सstonesन क्या कि आएगा पहला कोस्ट आपसे पूछ देगा अबूलेशन की से स्टेज में होता है मेटाफिस सकेंड इस्टेज में नहीं प्रेपियन टूब में की से स्टेज में आया मेटाफिस सकेंड इस्टेज में फिम्री की से स्टेज में पकड़ा मेटाफिस सकेंड इस्टेज में और अब अगर यह माल लीजे यहां दो एस्पेक पाटिलाइश एन नहीं हुआ है कि नौट फटिलाइट तो फटिलाइश्ट नहीं है और फटिलाइश्ट नहीं कि ए तो यह कर जाएगा डीजनरेट अगर ओभा यह आया है तो भाज है 24 आवर वेट करेगी 24 घंटा इसका कि कहीं से भी असपर्म आ जाये हैं तो हागए रहेच की ऱमारी जाएगी 24 गंटा इंग तोभा इस एश्टेज्ट में 400 इसटेज में नहीं एज सेज्टी में नहीं यह सब में अंसर क्या गया मेटाफेज सकेंड क्या बताया ओभरी को छोड़ के जो आता है बाहर ओभा किसे स्टेज में मेटाफेज सकेंड फलेपियन टूब में किसे स्टेज में गया मेटाफेज सकेंड फटिलाइजेशन किसे स्टेज में होता है मेटाफेज सकेंड अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ तो अब बीट करते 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 कहा लेकर आ जाएगा इसमें आएगा यूट्रस में लेके और यूट्रस में क्या था अगर इंडोमेट्रियम था इंडोमेट्रियम था और प्रिग्नेंसी क्रियेट नहीं हुआ करेगा जब करेगा यह वा को क्या करेगा बीडिंग करबाके निकलवा देगा में जो वा बहार आता है भी मेंटाफेज सकेंड में में राता है कि हमज़ गए मेंटाफेज सकेंड गाहां जा रहा हुआ है अगर पक्राइब हुच्छन नहीं हुआ तो मेंटाफेज सकेंड अगर कि में इंडिया का में सुद्शन में जो किसे स्टेजंध में होता है अगर फटिलबाइज होगया तो फटिलाईوس थे जो वा अगर फर्टिलाइज हो गया है तो गैरेंटी यह फीमेल पिलेट की किसे तभी तो अस्पर्म आया है अगर मानों के-स रहे हैं है अब लुग्रों तर्थ और यही एस पर्म और गश्ष्प अम्मेटिंग वा होगा और एम्दा है और स्पर ममदा है मिला है तभी हमनों क्या बोल रहा है है लिए टी प्रटीलाईजळ चब वया है जब स्पर्मर्ण आ्पस में मिला प्रट्टीलाईज़शन कहा व टो फा alert में हुए तो और भी डॉप करेंगे उप्रिफिया पर अभी डॉप की बात करेंगे जहाँ पर क्या हुआ वा रर्टी लाइजेसन की बात करते और जई से फटेलाइज हुआ अब मियोसिस complete होता है मतलब अस्पर्म का इंट्री जब हो गया तब मियोसिस complete तो अब हम लिख सकते हैं यहां पे completion of meiosis second मियोसीस मियोसीस सकेंद' होने का मतलब क्या मतलब क्या छो मैटाफेसस सकेंड में ठाप सर्टिलाइज हुआ तो इसका मतलब आब क्या हुआ होगा टीलोफेक सकेंड अब क्या हुआ होगा सई-05 sommes सी तो आप्टर फर्टिलाईजेशन एना फेज सटेड होता है याद रखेगा तो ये भी कुछ सकता है फट्रिलाईजेशन के बाद कौन सा इस्टेप हुआ ऊप्टिलो फेज सटेड इलोफेज सकेड शाइटो काणेसिस सके और फिर से साटो लोग बोल देता है ओभम क्या बोल देते हैं कि ओभम और ओभम का जनेटिक मेकप जो लिखेंगे एन वराबर 23 22 प्लस एक्स या ए प्लस ए प्लस एक्स कहिए गास सर्फ फर्टिलाइज कर दिए कि फर्टिलाइज करने के बाद भी ऐसा क्यों लिखें ओभम का लिखना चाहिए था बात करते हैं बात करते हैं लेकिन उससे पहले उससे पहले एक और सेल बना तो अब बनेगा सकेंड पोलर बड़ी क्या बनेगा अब सकेंड पोलर बड़ी यहीं बनता है सकेंड पोलर अब बनेगा तो जरा सा कुश्टन सुनिए सकेंड पोलर बड़ी कब इंट्री ओफ ऐस परम शकेंड पॉलर रबड़िक कहां बना तो जहाँ फर्टिलाइजेशन हुआ था पर्टिलाइजेशन हुआ था फ्लैपियन में पॉलर बड़ी कहां बना था 12 डीन कहां मनें अग मात पड़ी में कि यह सेकेंड पॉलर्बडी का जेनेटिक मेखप क्या होगा एन z टू टूटी ठी नहीं 22 टू प्लस एक्स या नहीं तो प्लस एक्स यह जनेटिक में कब होगा स्केंड पॉलर बड़ी का तो सकेंड पॉलर बड़ी कब बना आप्टर इंट्री ऑफ सपर्म सकेंड पॉलर बड़ी कहां बना फ्लैपियान ट्यूब की बात कर रहे हैं अब यह जो ओभम आया अब हम इसको 46 क्यों नहीं लिखे अब इ को मेटापिस सकेंड इस्टेज में ततकाल है है और संसीरी आहिए तो असपर्म का निकलिएस मियसे कंप्लीड किया हुआ है यह यह सपरम का है तो है इस पेर मका थसे तरह और फॉयिण पहले से क्या था है लेहिस्ट यह में जब लिख आपकेन के निकलेश को किया जाता है कि रुपजा भाई हमको तइयार हो कि आने दें कि अभी मेटागे से सकेंडेस्टेज में 지금 में अभी तयार होगा में मालेज़ दुलहा गया दुलहन को ले जाने के लिए तो दुलहन को तयार होना पड़ेगा दुला को वेट करना पड़ेगा तब यह पर्म क्या है दुलहा नहीं अदुलहन बोली अभी तो हम मेटाफेस सकेंडे स्टेज में अभी तो असनाने असनान किये नहीं अब थोड़ा मेकप उकप करने दे अच्छा-च्छा कपड़ा सब पिनने दे लंगा चुदनी सब डालने दे तब न जाएंगे तो वही कहान यहां है कि अभी यह अकेल होना है यहां पर तब जाके यह दोना आपस में मिलेगा तो जब तक मिलेगा नहीं तब तक टू एन नहीं लिख सकते हैं इसलिए यह वह फटिलाइजेशन हो चुका है यह लेकिन ततकाल है प्लॉइड कंडिशन में है अलग बात है लेट एस्टेज में सुरू में इसा रह रहे हैं उसका यह सारा इस्टेप यहीं चलता है कहां से स्टार्ट किये सबसे पहला क्या स्टार्ट किये थे प्री मोडियल जर्म से जो इसमें है नहीं अभी फिला लिखा हुआ है अटा चुके है प्री मोडियल जर्म से नहीं था कि लिखा था पुरा तो प्री मोडियल ज साइट्स वही डवलब किया तो प्राइमरी उसाइट्स जनेटिक मेकप टू एंड या डिपलोइड भी बोल के निकल सकते तो यह चीज होगा फिर इस्टार्ट हुआ उसमें मियोसिस फर्स्ट मां के पेट से सब्सक्राइब इस्टार्ट हो गया । मेल में मियोसिस स्टार्ट होता है कर पर फूबर्टी जब अस्पर्म का प्रोडक्शन करवाना होता है कि 11 12 साल के अधार मेल में में रोज श्क्रों मियोसिस हो सकता है है इभन हजारों तो म्हां के पेट से श्टार रोज धलिमेल का म्हां के पेट से स्टार्ट हुआ जनम ली तो नहीं आtic प्रोफेशित मैरेश था कि उसके बाद क्या हुआ है स्केंडरि शाइट से मियोसिस से कंड स्टाट हुआ कहां पर आरेस्ट हो गया मेटाफेंस सकेंड से में है रहा कब तक जब तक human female का साधी नहों जाए तब तक यइन फिमेल का इंटरी नहों हो जाए तब तक करूंधे तरीके से बोले जब तक का स्पर्म ऐसी साव कि बा цвет को साथी टीश साल बाद हुआ टैसाल वाद उसका मॉरसी स्कंप्लीट हुआ है को आपकुलेंट भी कभी नहीं कि उसके बड़ी मेंस Самर कहीं से कभी प्रीगनेंसी नहीं होगा तो पर्म prints करवाने के लिए असकण चाहिए मेल का और मेल में इस्टार्ट होता है 11 12 साल लेट इस्टार्ट हुआ लेगिन रोज हो रहा है रोज हो रहा है तब तो इतना एतना एक बार में निकाल दे रहा है मैंने बताया था 3.5 ml या 3-4 ml सीमेन का डिपोजिशन आ उसमें जब मैक्सिमम मम लोग जो रहे थे लगबख 480 मिलियन अस्पर्म तो जरा एक बात और गौर करने वाली बात है क्या हुआ है एक बात और यहां गौर कीज़ेगा एक बात और यह कुसाइट से बोड़ पर बोड़ पर ने जार रखो बोड़ बोड़ पर तो जब मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट हुआ तो यह गोई बना एक पोलर बड़ी बन गया इसका तो कानी खतम पर फिर जब मियोसिस सकेंड हुआ तो फिर एक सेंडरी जो बनाया ओभम आप फिर चैल से एक उन बना एक इमाल में एक सेल से एक ही बना फिमेल में यही चीज़ में मेल में होता तो सुआ पूलर बढ़ी का कंशेप्ट पिर नहीं मैं ऑन क्या विद्क मेर्शिंट कंप्लीट होता था इससे भी लृः। बंनता और इससे भी मेल में एक जर्मिनल शेल सचार अस्पर्म अप tarkрах में यह या उपार में कि कैसे पिछ साइब है की डूंगों क्विसटे scripture बने गया है की जानगे अलायम मत नाहिए एक विपोर फेल आपटर पुबर्ती ना दुस्रा विपोर आप्टर प्रिवर्टी अदूसरा आप्टर इंट्री और फस्पर्म दून आप्टर ए अभी नपढ़ाया असपर्म का इंट्रियों का तो बुल गए इलियर है यहां थक जादक में कोई डाउट है दो बुलिए अनी डाउट अनी डाउट बरू आगे अगे कि तना टाइम है अधाओ लिखना है इस पर पूछें आप आप अगे गोभम एक्स रिलिएग दो पूछें तो फेले पूछें बहुत दो करेगा मतलव है अच्छा यहां हाँ हाँ है क्या पोलर बड़ी है अच्छा यह इस तब बताऊंगा आ गया आएगा इस पर पूरा बात ही करना है कि मैंस्ट्राल साइकल के चौधमा दिन में करता है फोर्टीन डेज अपने स्ट्रेल से कि अच्छोद चौद वन फोर फॉर्टीन बात करेंगा तो अब बहुत कि अच्छे तो ज्यादा टाइम नहीं है लेकिन बढ़ते हैं अब बढ़ते हैं चलो एक एस टेप बताता है मैं बात करने जा रहा हूं मैं क्या बात करने जा रहा हूं मैं क्या बात करने जा रहा हूं यह देखो यह जो दिख रहा है आपको नहीं नहीं दिख रहा है आगया यह जो दिख रहा है नहीं यह जो अबरी आपको दिख रहा है यह इसी का अगर मैं सेक्षन कर दूँ यह और इसी का मैं अगर सेक्षन कर दूए तो इसके अंदर देखे यह क्या दिखा रहा है ग्रेफन फॉलिकल कैसे मैच्चुर हुआ तो मैं तो अभी फ्लो डाइग्राम पर सार बात कर लिया है कि दो कुछ फिगर पर भी बात करना पड़ेगा कि कैसे कैसे इसमें कोंत्त फॉक्ल है क्यों सत्रिप आप इसक्टि आशनक अंशुन हुआ कैसे एंटरमु का फॉर्मेशन हुआ कैसे ग्रेपशन बाहर आया है कैसे कॉर्पस लूटियम बना फिर कैसे नया साइकल स्टार्ट हुआ है तो यह तो यह आपको दिख रहा है पिए इसी तरह का जैसे अगर एंस्टाटी का फिगर मैं मैं आपके सामने रख़ूं तो यह वाला फिगर आपको एंसी तरह का अब क्या है इसमें भी देखोगे तो यहां पे बलड बैसल दिख रहा है फिर मोडियल फॉलिकल दिख रहा है तो आपको पता प्रामरी का क्या स्टेज होगा सेकेंडरी का पता ही आपको क्या होगा पिर इसे में करपस लूटियम बन्येगा और यही करपस लूटियम फिर कैसे आगे जाएगा नहीं जैसे मैं इसी कागरफ कलर चेंज कर दूं क्या अब दिख रहा है तो यहीं सटेप बात करना है लेगिन क्या है कि एस्टेप तो अल्मोस्ट हम कर लिए लहीं फिर भी इस पर अगर बात करूंगा इस फिगर पर आपको कुछ बुझाने हो जाने वाला नहीं तो मैं क्या करना चाहरा हूं हर एक एस्टेप को बाहर निकाल निकाल के अलग-अलग से बात कर यहां सारा एक स कर्पस लूटियम इसब दिखाया है और यही कर्पस लूटियम प्रोजेस्टान सिक्रिट करता है और बाद में कर्पस अलविकेंस बना दिया यह पूरा इस तरह से दिखाया है तो हम लोग जो यहां पर बात करने जा रहे हैं जड़ा सा गौर कीजिए हम लोग इसके एस्टेप बात करने जा रहे हैं तो सारा कान इसके अंदर का है लेकिन मैं पुरा अभी किलीन करना चाहरा हूं ठीक है पुरा वाइट कर दिये और इसी पर हम लोग बात करने जा रहे है किसका कि कईसे कईसेल इसके इसके ठीक होता किसका ग्रेफ्यन वौलिकूलर के डेवलप्मेंटब्र एसे रिलेटेड हम लोग यहां पर बात करने जा रहे हैसरे एस्टेप बोर्ड पर नजर रखेगा चुकि इसी सारी खेलंधंग जा ग्रेफियन फॉलिकल फॉर्मेशन ऑफ ओवेरियन या ग्रेफियन फॉलिकल है यह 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 जो एक स्टेप अभी थोरी दर पहले बोले तक आगे आएगा ग्रेफियन फॉलिकल अब ग्रेफियन जैयार डबले न मत देखें तो क्या लगैं जैयार एं डवल फॉलिकल हो गया आट ओगेल व्लेघव देखकने देखले नियुक्isième फॉलिकल सुर्मेशन ऑप ग्रेफट डबले होगा ना हमको लग रहा है है हमको लग रहा था कि अधिया पॉलिए ठीक है चलिए कोई बात नहीं इस प्रिलिंग में याद रखे गाद नहीं कि सारा बात कहा है और इस अधिया पहले बताया हूं कि जगा का पॉब्री का पॉब्री में भी कहा का दो पाट में बाटे थे पहले तो एस्ट्रोमा बार जर्मिनल सेल अफिर इसका पॉटिकल रिजन का यह अधि कोटक्स सारा कहानी यही इसमें इसमें जहीं है पॉर्मेशन और टेक्र लीगण की बात कर त्य लेहीं है करके बनाओंगा और गवर से देखेगा सबसे पहला क्या होता हैं की तुर्बाती प्राइमरी इसलिकल यह тобे कुन सा है यहां पे सब्से पहले बात करें यूद्य नो फिरी का जो दिश्ट और यहीं पे प्रामरी उसिट होगा चलिए रेट से को है कि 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 इसी के अंदर का बात है आं यह चुद यह यहां पर यहां निकल के प्रामरी उसाइट से प्रामरी इसाइट से फ्रैमरी निए इस प्रैमरी उसाइड साथ आता है ना इसको चारों साइट से घिर लेता है फ्लैट से कहा का इसका फ्लैट सेल घिर लिया पहला इस्टिप खतब है कि पहला इस्टिप फ्रैमरी साइट सो कौन घिरा फ्लैट से पहला इस्टिप खतब है सकेंड इस्टिप अगला कि नेक्स इस्टिप में आएंगे हम लोग तो सकेंद स्टेप में घू बात करेंगे में अब देखो यहींve साइट्स है और इसी वह साइट्स है तो इसी का इसी को ** साइट्ष से कौन गेरेगा जो फ्लैट सेल था यही कोलूमनार सिपक वहका हो जाता है यह क्या होग्या है क्वलूमनार सिपتria क recognition शकार है सब्सक्राइब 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 करें तो पहले जो बना हुआ है वो तो बना ही पड़ेगा आपको और यहां पर देखो पहले बना देता हूं एक लेयर यहां पर फर्मेशन होता है इसी का नाम है जोना कि पैल्यूश सीडा यह प्रैमरी एक मेंबरेन है आप लीज सकतो यह क्या है अब प्रैमरी एक मेंबरेन और चारो साइट से कुण गेरे हुए है को लुमनार से जो को लुमनार सेल है यह गेरे हुए है यह थार्ड एस्टेप तिसरा एस्टेप भी डण जोना पैलुशिडा क्या है प्रैमरी एक मेंबरेन के लिए फॉलिकुलर सेल को गेर चुका है फूर्थ एस्टेप एस्टेप नंबर फूर्थ अगला एस्टेप चौथा एस्टेप में आये है तो यह देख़ए पूसाइट स्कूद कि इसको कोन गिरे हुए है जोना पैलुशिडा बात बिलकुल नहीं नहीं तो कुछ भी बुजाने वाला नहीं अगर जो समझा रहा हूं यह नहीं समझ में आया तो अगला जितना क्लास होगा ना सब मे लोगे अ क्या किसी पर बेज़ डव सारा क्लास चलेगा और इसके बाद जो कोलुमनार सेल था इसमें डिवीजन स्टार्ट हो जाता बार वार इसको भाट करता मालों यह कोलुमनार सेल था फिस तरह का बना देता है चटाच्ठाच्ठाच्ठाच्टां इसतरह ए पार यही जो होता है गृनीलोसा क्या जोना यहां पे ग्रेनुलोसा से इसका नाम क्या है मेंब्रेना ग्रेनुलोसा इसका अगर नाम लिखना है तो आप लीख सकतों मेंब्रेना ग्रेनुल लाइक के परेंट्स हो जाता है कि अब यहीं मेंब्रेना गिरलोसा बन गया अब देखो अब मैं एक लाइन इससे इधर खीच के इधर ले आता है कि अब अगला बनाते हैं फिर क्या होगा इतना इस्टेप हो गया फोर्ट इस्टेप था यह इस्टेप तो उस साइट से यह ससे है इसको गहरेवे कौण है को चो ना पली किटीड़ बिखा दे गां गरिन्लोशा उसहाओ इस बार गोर गोल गोल गोलित्र एजकर दीखा 홑े ग्रेनुल लाइक अपरेंस एंग फिगर भी बना है डिट्टो वाइफ फिगर बना हुए स्टेप नमबर फूर का गरेन लोसा अ गरेन लोसा है गरेन लोसा है तेले रहे अब देखो अब देखो यहीं पर काम करता है फॉलिकूलर इस्टुमूलेटिंग हर्मों जितका नाम है एस एच जो एंटियर पिटिट्री से एफ एस निकलेगा तो यहीं एफ एस एच एक्शन करेगा इस पर और एक्शन करके क्या करेगा किपि एक फार्मेशन यहां पे फुछ रेल को डिजनेट करवा देगा पूछ टिजन्रेट होने लेगे यहां पे कुछ तेल डिजन्रेट करने लेगे और यह के बिटी बन गया तो यह के बिटीं बनेगा और यह जो के बिटीं आपको दीख रहें पर इसी का नाम हैं एंट्रम कोन मरवाया अब जो अ फोली कुला है टो नाम क्या परता है इसका एंट्रम के अंदर लिकविड होता है क्या कि अन्दर है कि तब तक क्या होगा इसका साइज भी बढ़ा हो चुका होगा बाहर पते जाएगा बड़ते जाएगा अब अगला इस्टेड़ यहां पर लिक्विड एक का बोलेंगे तो कि किसका लिक्विड है फली कल का तो क्या नाम देगा ऑलिकूल अगला स्टेप सारा कहानी यहां पर हो जाएगा छठा स्टेप में जो बात करेंगे तो आप देखो अब यह जो एंट्रम बनेगा यह बढ़ते जाएगा तो बढ़ते जाएगा तो क्या होगा चैसरा क्लो एक साइट में त्षैले गा तो उसे समालो कि साइट में कर दी मैठ फेदीक मेट इसी चार्श साइट से घिरे हुए KAOR जोना पैलिशीडा यह वाला लैर के बारे में क्या बताएब करें panel जोना यही पे थोड़ी दरबात बनाना है लेकिन मैं पहले बना देता हूँ नहीं तो बात में दिक्कत होगा यहीं पे एक लियर और फिर सकेंडरी एक मेंब्रेन बनता है जिसका नाम है कोरोना रेडियाता की सब्सक्राइब उसके बाद उसके बाद को याना तो पन् register है कि यह कुणकि टीकुलर ताम उसी में से किये यह कि यह कुन्ण सा है योग रेडियाता के सवाठी के मिज़ों और उसके बाद हमको बनाना है क्या फ़ल्टीकवलर प्लफी निश्ञिदशना इसकूल और चारो साइट से गिरे हुए है अभी भी गिरे हुए अभी गिरे हुए है तो यह जो फॉलीकूलर से यह जो साइट को गेरे हुए है इसका अलग नाम पढता है क्यूं छुंद फॉरिकस अभित क्या नाम लीन श्युक्तिष्ट में यह ग्यों प nuggets और फॉरिकस कि इसका जो नाम पढ़ता है चानाम पढ़ेगा इसका नाम लिखना है तो क्यों मिलस क्या बोलेंगे ओ फॉरिकस पूरिकस क्यूमलस पॉरिकस बोलेंगे प्लस क्या हुआ अधर अभी बेटी भी बन गया था एंटर और बागर जाएगा एफ ऐसेस का सिकरेशन अभी बी सब्सक्राइब है तो मैं बारा सा एंटरम दिखा रहा हुए है मैं यह कि आद हुआ अधर और आधर्य अ हुआ तो यह चाही जो फोरा दिर फॉरा दिर पूरा दिर सिसे बना को बोले टी इंटलं इसमें क्या भणाबर हुए अविक लगाज इस या प्रोतोप्रविश्म सब प्लास को यह या यह ये यह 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 यै बहार भी था और इसका नाम परता मेंब्रेना ग्रेनुलोसा क्या नाम है मेंब्रेना ग्रेनुलोसा यही मेंब्रेना ग्रेनुलोसा है यह पूरा मेंब्रेना ग्रेनुलोसा बना हुआ है है लेयर भाय लेयर होगा मेंबरेना गरेनु लोसा इस तरह से धर ऐले रोगा जगह नहीं है तो मैं छोड़र हूँ जादा ने बना रहा हूं लेगिन गौर करो मिलनीचे ने फटा है कि दर निपंध का इदानि पटा है किदर ज़ो ओधा जर्म हिल या डिसकस प्रॉलीगेरस इसका नाम क्या दिया जाता है डिसकस प्रॉलीगेरस यह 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 वाना पुर्चा या जर्म हील के नाम से भी जानता है जर्म हील भी बोलते हैं और लिखते नहीं अभी और है इसके बाद अब यह जो फैला है यह जो फैला है तो इसके बाहर भी एक लेयर बनाता है और उसी लेयर का नाम है थीका इंटरना क्या नाम है थीका इंटरना यहां पर मैं बना रहा हूं मैं एक क्याम करता हूं यह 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 बाहर से एक लेयर बना है क्या नाम है थीका इंटरना और आपको बता दू यही थीका इंटरना जैसे फॉर्मेशन होगा तो यहीं थीका इंटरना एस्टोजन हर्मोन का फॉर्मेशन करता है यहीं थीका इंटरना क्या बनाता है टेस्टोजन हर्मोन का फॉर्मेशन करता है कौन थीका इंटरना तो यह वाला जो फॉर्चन है क्या बजाया थीका इंटरना कॉम सिक्रिट करेगा एस्ट्रोजन क्या सिक्रिट करेगा एस्ट्रोजन को सिक्रिट कर रहा है इधर भी लिक रहा हूँ में ठीका इंटरना तो थीका इंटरना से करता है अब देखो अब देखो अब देखो अब यहां पर क्या होता है एक लेयर और बनेगा थीका इंटरना से करता है एक प्रॉक्स को सबसे बाहर का नाम दोगे सितेखका नाम देंगे नहीं तो यह ठीका एक्स्टर्णा ठीका एक्स्टर्णा ठीका एक्स्टर्णा तो सबसे बारी लेयर का क्या नम है ठीका एक्स्टर्णा यह जो लेयर है क्या नम है ठीका बात क्या हा ठीका इंटर ना उसके बाद क्या बना मेम्सरेणा घरलों chimें लिखे sanct laughing in लोजय त्रूब लिख लेता लेकले यह वाला क्वधाया ठीका इक्स्टेनना के बाद हिका इंटरना एका इंटरना के बाद यह बाला मेंब रेना के गरनूलोसा के पालेंटरप आइंटरण के बाद क्यूमलस कुछ रिकस यूमलस फॉरिकस इस तरीक से बनता है बच्छो क्युम्यूलस तो फरीकस के लियर है मेंब्रेना के लिए साथ के बाद क्यूलस फरीकस उसके बाद करोना रेडिया टाउस के बाद जोना पेलिसीडा देन ये सकेंडरी उसाइट पेडा या मैं मैं चीम अजारो और भी बोल सकते हों सब्सक्रार्ण नहीं करेंगे हैGu इसको अपोलो तुम भी नहीं आया है तुम भी जाएगी तो किसे कम चुलेगा नहीं का तवियत खराब है तुम आदा गंटा में तुमको लगता है हम उद्रे रहते हैं कि अब आगे ट्रापिक पर आए अभी वाला गया हैं और दो गया है ना अग्लेट बरबार आया है अधा गंटा में तुम नहीं आपाएगी हमको अच्छे से बताया जहां अभी हो कहां तो अब आप इस से आधा गंटा जाने में लगेगा कम से कम अधा गंटा आने में लगेगा कि हमको पता है न किदर है हां कि सुनना हम तो सब मत बता हो और अपना पड़ेगा तुम आदा गंटा में नहीं आई तो पूछे में ठीक है नहीं अभी मट जाएए अकेले हैं और फिस्मेंट कि हो गया इतना बाद किलियर है यहां तक में कोई भी डाउट है तो बताईए सारा इस्टेप बताया में चुरेशन ऑफ ग्रेप्शन फॉलिकल कैसे होता यह मैंने बता दिया इसी में मैं आपको बता दू अब यहीं वह भा जब मैचियो हो गया तो क्या होगा यह फटेगा अब इसको फारड इसको फार देगा और इसको जय से फारएगा क्या निकल के बाहर आ जायगा तो तहां चला जाएगा फ्लाप जियर है तब फ्लेपियन टूब में जाएगा किसी को बोलता है मैचुरेशन और फॉलिकल इस पर और भी बात है कप फटेगा तो 14 डेज कप फटेगा चौदमा दीन तो चौदमा दीन यह फटेगा के लिए रहे चलिए मिलते हैं अगले क्लास में इतना बात किलियर है सारे लोगों को कोई डाउट है तो बोल दीजिए अभी भी एनी डाउट है कि आई थेंक नहीं है